My dear student, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Suresh M S classes में। आज की इस वीडियो में जो है हम आपको श्वसन की परिभाषा समझाएंगे। अगर हमारा वीडियो आप पूरा देख लेंगे तो आपको कोई दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और श्वसन की परिभाषा बहुत ही आसान तरीके से समझ में आ जाएगी। तो चलिए आपको समझाते हुए चलते हैं। तो हेडिंग है श्वसन। यह एक ऐसी जैव रासायनिक क्रिया है जिसके द्वारा वातावरण से ग्रहण की गई ऑक्सीजन द्वारा भोज्य पदार्थों यानी कि ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है, जिसके फलस्वरूप जल, कार्बन डाइऑक्साइड तथा ऊर्जा उत्पन्न होता है। तो श्वसन क्रिया से संबंधित यह रासायनिक समीकरण है। तो इसमें श्वसन में क्या होता है? श्वसन जो होता है यह एक जैव रासायनिक क्रिया होती है। क्या होती है? जैव रासायनिक क्रिया होती है, जैसा कि यहाँ पे लिखा है। अब जैव शब्द किस, किस लिए यूज हुआ है? क्योंकि यह जो है जीवित कोशिकाओं में होती है और जीवित कोशिकाएं शरीर के अंदर पाई जाती हैं, यानी कि ये शरीर में होने वाली क्रिया होती है। और एक शब्द आया है रासायनिक क्रिया। अब रासायनिक क्रिया क्या होती है? रासायनिक क्रिया में क्या होता है, इसमें दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में क्रिया करके नया पदार्थ बनाते हैं। जैसा कि आप इस समीकरण में देख रहे हैं, इसमें ग्लूकोज जो है ऑक्सीजन से क्रिया करके जो है इसमें नया पदार्थ कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल बना रहा है और उसके साथ साथ इसमें ऊर्जा भी मुक्त हो रही है, यानी कि इसमें जो है ग्लूकोज और ऑक्सीजन क्रिया करके नए पदार्थ बनाते हैं, जैसा कि इसमें आप देख रहे हैं। तो इसमें कहीं भी आपको ग्लूकोज ऑक्सीजन अलग से कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। इस तरह से जो है ये रासायनिक क्रिया होगी। तो इसमें क्या होता है श्वसन क्रिया में, इसमें वातावरण से यानी कि वायुमंडल से ऑक्सीजन ग्रहण की जाती है, ऑक्सीजन ग्रहण की जाती है और वह ऑक्सीजन जो है शरीर के अंदर ग्लूकोज से, ग्लूकोज जो है हमारे शरीर में कोशिकाओं में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? कोशिकाओं में पाया जाता है और यह इससे जो है क्रिया करता है, जिससे जो है इसका ऑक्सीकरण हो जाता है, जिससे जो है ग्लूकोज का क्या होता है, ऑक्सीकरण हो जाता है और उसके उपरांत जो है कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा ऊर्जा उत्पन्न होती है। यानी कि जो है इसमें क्या होता है, ग्लूकोज जो है ऑक्सीजन से क्रिया करता है और जिससे ग्लूकोज का ऑक्सीकरण हो जाता है और जिससे कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल बनता है और ऊर्जा उत्पन्न होती है। एक बार समीकरण को देखकर परिभाषा बनाना सीख लीजिए। यह एक जैव रासायनिक क्रिया है जिसके द्वारा वातावरण से ग्रहण की गई ऑक्सीजन द्वारा भोज्य पदार्थों यानी कि ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होगा, क्योंकि ऑक्सीजन से क्रिया करेगा तो ऑक्सीकरण होगा ही, ऑक्सीकरण होता है, जिसके फलस्वरूप जल, कार्बन डाइऑक्साइड तथा ऊर्जा उत्पन्न होता है। इस तरीके से जो है हम परिभाषा बनाना सीख लेंगे। एक बार फिर सीख लीजिए। यह एक ऐसी जैव रासायनिक क्रिया है जिसके द्वारा वातावरण से ग्रहण की गई ऑक्सीजन द्वारा भोज्य पदार्थों यानी कि ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होगा, क्योंकि ऑक्सीजन जो है ग्लूकोज से क्रिया करेगा तो इसका ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है, जिसके फलस्वरूप जल, कार्बन डाइऑक्साइड तथा ऊर्जा उत्पन्न होता है। इस तरह से समीकरण को देखकर और इससे समझकर हम परिभाषा आसानी से बनाना सीख लेंगे। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन की घंटी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। जय हिंद।